असलाम अलेकुम विडियो आज का वीडियो एक रिक्वेस्टेट वीडियो एक चोटे से प्राब्लम के बारे में हैं अगर हमारे पास अपने रोड में रोड देगी हो ठीक है राइट ओवे दिया गया हो तो उसको हम अपने सिवल 3D क्रास सेक्शन में कैसे लेबल करते हैं ठ यही चीज़ हम इस वीडियो में आज डिसकास करेंगे वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग उससे रक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को जुरूर सब्सक्राइब करें और वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो आप इसे लाइक जुरूर करें और कुमिंट सेक् की जो लिमट है वो यह है और उनको यह सिवल 3D सेक्षिन में यह लेबल लगाना है ठीक है मैं स्टार्ट करता हूं वीडियो इसके लिए different method हैं मैं दो method इसमें वीडियो में जो है explain करूंगा आप लोग कोई भी use कर सकते हैं इसमें जो आपको अच्छा लगे तो सबसे पहले जो है हमने अपनी जो row है वो define करनी है ठीक है आपकी ट्राइंग में यह लिमर्स और वर्क जो है वो प्लाट होनी चाहिए ठीक है मेरे पास यह सेंटर लाइन के alignment है कौरीडर यह ऐं तो यह और मेरे पास यह सेंटर लाइन है ओकी सबसे पहले मैं क्हिकरता हूं मैं इसके offset लगा लेता हूं offset center line की जो offset alignment बना लेता हूँ, उनके पास 35 meter की limits है, तो मैं 35 meter ही लगाता हूँ इसको, हमारे पास यहाँ पर जो label है, वो 10-10 meter पर है, 10 meter interval पर है, ठीक है, तो अगर हमारा इन interval के बीच में कहीं, ROWR है, तो उसको label कैसे करते हैं, वो भी हम देखेंगे, उसका offset वगएरा, elevation वगएरा, वो भी cross section में कैसे show करते हैं, तो वो भी देखेंगे, शाल्ला, alignment, offset alignment, तो यहाँ पर यह मेरे center line है, मेरे पास, ठीक है, आपके पास जो भी हो, आपने उसको select करना है, और यहाँ पर आपने अपना offset दे देना है, यहाँ पर, 35 मिटर मैं इसको ले रहा हूँ, और यहाँ पर मुझे offset profile नहीं चाहिए, जस्ट मैंने इसको okay करना है, और यहाँ पर यह जो alignments है, यह create हो जाएगी, तो आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर यह alignment है, यह minus 35 की है, और यह वाली जो है, यह plus 35 की है, यह right side है और यह left side है, ठीक है, तो अभी इनको हमने यहाँ पर label कैसे करना है, ठीक है, मैं cross action view को select करता हूँ, यहाँ पर मेरे पास drawing में दो blocks है, ठीक है, आप अपने हिसाब से इसको arrange कर सकते हैं, ठीक है, वो यह एक आप ले लें, जस्ट आपने ऐसे एक block बनाया है, ठीक है, और cross action को आपने select करना है, group property, और यहाँ पर एक profile की option है, आपने इसको select करना है, और यहाँ पर आपकी जो alignments है, इनको आपने add कर देना है, दोनो alignment add होगी हैं, left और right की, यहाँ पर इसके साथ अभी हमने profile बनानी है, इसके साथ अभी profile नहीं है, ठीक है, तो आपने पहले क्या करना है, इसमें profile बनानी है, यहाँ पर home tab में create design panel में profile का tool है, यहाँ पर आपने create surface profile में जाना है, यहाँ पर आपने अपनी alignment लेनी है, जो भी है आपके पास, ठीक है, और जो आपकी existing surface है, आपने उसको यहाँ पर add कर देना है, और ok कर देना है, ठीक है, यहाँ पर फिर मैं इस process को repeat करता हूँ, create surface profile, पहले हमने left side की बनाई है, अभी मैं right side में इसको add करता हूँ, और just ok कर देता हूँ, मुझे यह draw नहीं करनी है, ठीक है, अभी मैं cross section view को select करता हूँ, group property, और यहाँ पर profile की option है, यह 35 meter right है, इसको मैं add करता हूँ, और यहाँ पर block बनाया है, आपने उसको select करना है, ok, मेरे पास यह एक block है, मैंने इसको select किया, ok, just मैं इसको ok करता हूँ, apply करता हूँ, और ok करता हूँ, तो आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर मेरे cross section में, यह limits of works जो हमारे पास यह जो block था, लिखा वा, वो हमारा यहाँ पर assign हो गया है, ठीक है, यह जो block है, इसके साथ elevation की option नहीं है, ठीक है, यह just एक block है, तो यह dynamically, यह label कैसे आएगा, ठीक है, यह हम दूसरी option में अभी देखते हैं, मैं इसको undo कर देता हूँ, या मैं इसको, मैं इसको delete कर देता हूँ, वो block मैंने delete कर दिया, cross section में से, ठीक है, अभी हम अपनी दूसरी option की तरफ जाएंगे, तो दूसरी option में मेरे पास क्या है, मेरे पास यह जो alignments है, और यह जो sample line है, यहाँ पे मैं अपने points create करूँगा, ठीक है, यहाँ पे आपने point tool में जाना है, point creation tool, यहाँ पे हमारी point identity जो है, वो भी 380 है, ठीक है, यहाँ पे point creation में आना है आपने, आटोमेटर, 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 और यहाँ पे आपने अपना description दे देना है, जो भी आपको चाहिए, मैंने यहाँ पे row, rt, right लिखा हुआ है, और यहाँ पे मैं mirror alignment की option लेता हूँ, जैसे ही, मैंने इसको click किया है, तो मेरे पास यह selection का marker आ गया है, ठीक है, मैं इसको selection करता हूँ, और यहाँ पे मुझे जो elevation चाहिए, ठीक है, वो existing ground से चाहिए, ओके, यहाँ पे मेरे पास option आ रही है कि zero station से start alignment, और 1 plus 171.61 पर यह end और रही है, तो यहाँ पे मैं दो दफ़ाइंटर प्रेस करता हूँ, और अभी मुझे offset जो चाहिए, पहला वो 35 meter राइड में चाहिए, तो मैं इसको 35 meter देता हूँ, ओके, और interval जो है, वो मेरा 25 meter पे sample line है, तो मैं इसको just enter करता हूँ, ओके, तो आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे यह जो है, यह point create हो गये है, ओके, मैं यहाँ पे इसको right click करके command से बाहर आता हूँ, यहाँ पे अगर अभी हम point identity देखें, ठीक है, तो 427 है, जबके हमारा 380 से यह start हुआ था, ठीक है, तो यहाँ पे मैं इसको, यह point group है right का, property, यहाँ पे अगर हम point list में देखें, तो अभी तक कुछ नहीं है, यहाँ से मैं इसको, 380 से, 426, यह मैंने इसको करके apply किया है, ओके, तो यहाँ पे मेरे point यह वाले जो हैं, अभी add हो गए है, मैं जस्ट इसको ok करता हूँ, ओके, और यहाँ पे मैं इसका जो point style है, वो मैं थोड़ा change कर देता हूँ इसको, point style मैंने change कर दिया है, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे row right लिखके, यहाँ पे आ गया है, ठीक है, अभी next point जो है हमारे वो left side के है, ठीक है, तो यहाँ पे मैं इसकी description change करता हूँ, ok, left, ok, और यहाँ पे जो है, mirror alignment, यहाँ पे मैं अपनी alignment को select करता हूँ, ok, surface को select करना है, जहाँ से आपने elevation उठाना है, और same option है, इसमें आपने enter press करना है, enter press करना है, offset हमारा इसफ़र माइनस 35 है, ok, और interval हमारा 25 है, point हमारे draw हो गए है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यह point हमारे draw हो गए है, ok, अभी in point को हमने group में लेके जाना है, ok, तो यहाँ पे यह property, ok, यहाँ पे अभीता कोई point नहीं है, यहाँ पे मैं include करता हूँ, और यहाँ पे मैं row left को include करता हूँ, apply, और अभी आप point list में देखेंगे, तो यहाँ पे हमारे जो भी point left के साथ थे, description वाले वो यहाँ पे आ गए हैं, left, property, और यहाँ पे आपने इसको, style assign कर देना है, apply और ok, तो यहाँ पे यह row left के साथ से, यहाँ पे यह point आ गए है, अभी हमने cross section view में आना है, ok, मैं इसको फ़ड़ा सब spend करता हूँ, ठीक है, यहाँ पे profile and section view panel पे, यह जो drop down arrow है, इस पे आपने click करनी है, और यहाँ पे project to multiple section view, project object to multiple section view, यह option लेनी है, यहाँ पे selection की option आ रही है, को कोई आप cross section select करें, तो मैंने इसको select किया है, ठीक है, अभी यहाँ पे यह जो option आ रहे है, यहाँ पे आलड़ी हमारा जो भी section का view group का है, section view group है, वो select हो गया है, ठीक है, यहाँ पे दो option है, by percentage, by distance, तो by percentage का मतलब यह है, कि अगर आपका sample line पे point नहीं भी है, sample line से कुछ आगे या पीछे है, तो यहाँ पे यह कुछ setting दी हुई होती है, ठीक है, वो कितने percent sample line से आगे पीछे vary कर सकता है, आप यहाँ से उसको set कर सकते हैं, मेरे point जो है, वो बिल्कुल sample line पे है, तो मुझे यह जो variation है, ठीक है, वो नहीं चाहिए, मुझे सिर्ट sample line पे चाहिए, तो यहाँ पे मैंने इसको zero कर दिया, यहाँ पे मैंने इसको 100% कर दिया, तो यहाँ पे हमारे पास जो object है, वो हमने plot करना है, मेरे पास जो है, तो मैंने इनको select कर लिया है, यह और यह जो है, ओके, यहाँ पे थोड़ा editing का option है, यही चीज जो है, आपने जहां से करनी है, तो यहाँ से आपने अपना पहला point select करना है, और shift press करना है, और last point आपने अपना select कर लेना है, तो यह point select हो गये हैं, यहाँ से आपने इसका style वगएरा जो है, वो assign करना है, तो सबसे पहले जो हमने assign करना है, वो crossing marker है, ठीक है, तो यहाँ पर crossing marker मेरे पास है, ओके, तो यह मैंने select कर लिया है, और यहाँ से मुझे इसका, जो label style है, वो मैंने select करना है, आल्रडी मैंने बनाया हुआ है, आप कोई भी बना सकते हैं अपने इसाब से, ठीक है, यहां से यह मुझे नहीं चाहिए, और Elevation जो है, वो मुझे जिस सर्फस से चाहिए, यहां से मैंने अपनी सर्फस स्लेक्ट कर लिए है, ओके, ओके, यह थोड़ा सा टाइम लेगा, आप लोग देख सकते हैं, लेबल हमारे असाइन हो गए है, और यहां पे आप देख सकते हैं, लिमट्स ओफ, वर्क मैंने लिखा है, इसके साथ, डिस्क्रिप्शन जो है, ठीक है, और यह जो है, यह 35 मीटर लेप्ट का लेबल है, और यह इसका Elevation है, यहां पे आप देख सकत हैं, यह एक दफ़ा पे यह Assign हो गए है, ठीक है, जहां पे जो जो पॉइंट है, ओके, यह Last Action में पॉइंट नहीं है, क्योंके वहां पे Sample Line पे यह Point रा नहीं हुआ है, ठीक है, मैं दिखा देता हूं आप लोगों को, ठीक है, यह Last Sample पे क्यों नहीं है, कि वहां पे हमारा पॉइंट नहीं है, यहां पे, ठीक है, आप लोग देख सकते हैं, यह Raw Left का Point है, और यह Raw Right का Point है, यहां पे यह Sample Line पे सरफस नहीं है, जिसकी वज़ा से वह Point रा नहीं हुआ है, ठीक है, तो बाकी आप लोग देख सकते हैं, यहां पे भी Draw हो है, हर Section पे यह Point जो है, वो Draw हो पूछ सकते हैं, वीडियो देखने के लिए Thank You, अलाहाफिस